नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। कांग्रेस के बड़बोले नेता मणिशंकर अय्यर तो अक्सर विवादित बयानों के जरिए अपनी पार्टी के लिए समय समय पर मुश्किलें खड़ी करते ही रहते हैं, लेकिन उनकी बेटी भी उनसे कम नहीं है। समूचा विश्व जब राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह के दौरान राम नाम जप रहा था, तब मणिशंकर अय्यर की बेटी Suranya Iyer राम मंदिर के विरोध में अनशन कर रही थी। इस बात का खुलासा जब खुद सुरन्या ने किया तो हंगामा खड़ा हो गया। वह दिल्ली की जिस कॉलोनी में रहती हैं, वहां की आरडब्ल्यूए ने उनके अनशन पर आपत्ति जताते हुए उन्हें रहने के लिए दूसरा मोहल्ला तलाशने का फरमान सुना दिया है। हम आपको बता दें कि अयोध्या के राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह के खिलाफ कांग्रेस नेता मणिशंकर अय्यर की बेटी Suranya Iyer द्वारा इस महीने की शुरुआत में अनशन किए जाने पर नाराजगी जताते हुए दक्षिण दिल्ली के जंगपुरा में एक रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन यानी आरडब्ल्यूए ने पिता पुत्री को कॉलोनी छोड़ने का सुझाव दिया है। हालांकि Suranya Iyer ने सोशल मीडिया मंच फेसबुक पर पोस्ट एक वीडियो में कहा है कि वह आरडब्ल्यूए से संबंधित कॉलोनी में नहीं रहती हैं और उन्हें उससे कोई नोटिस नहीं मिला है। Suranya Iyer ने कहा है कि फिलहाल उन्होंने इस मुद्दे पर मीडिया से बात नहीं करने का फैसला किया है। संपर्क किए जाने पर मणिशंकर अय्यर ने भी इस पर टिप्पणी करने से इनकार कर दिया है। हम आपको बता दें कि मणिशंकर अय्यर और उनकी बेटी को संबोधित एक पत्र में जंगपुरा एक्सटेंशन आरडब्ल्यूए के अध्यक्ष कपिल कक्कड़ ने कहा है कि कॉलोनी के निवासियों ने सोशल मीडिया पर उनके रुख और अनर्गल प्रलाप और 20 से 23 जनवरी तक अनशन को लेकर एसोसिएशन से संपर्क किया था। पत्र में कहा गया है कि यह देखना आरडब्ल्यूए की जिम्मेदारी है कि सभी निवासियों के बीच सौहार्दपूर्ण संबंध रहे और हम निवासियों के ऐसे अनर्गल प्रलाप से सहमत नहीं होते जिससे कॉलोनी में शांति भंग हो सकती है या निवासियों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंच सकती है। यह पत्र 27 जनवरी को लिखा गया। आरडब्ल्यूए ने Suranya Iyer पर घृणा फैलाने वाली टिप्पणी करने का आरोप लगाया और उनसे एक अच्छे नागरिक के मानदंडों का पालन करने का अनुरोध किया। आरडब्ल्यूए ने दावा किया कि कॉलोनी में विभाजन के बाद पाकिस्तान से भारत आए निवासी रहते हैं। कक्कड़ ने पत्र में मणिशंकर अय्यर से अपनी बेटी के कदम की निंदा करने का अनुरोध करते हुए कहा है कि आरडब्ल्यूए इसकी अत्यधिक सराहना करेगा क्योंकि यह यानी सुरन्या की टिप्पणी और व्यवहार कॉलोनी के लिए अच्छा नहीं है। कक्कड़ ने पत्र में कहा, यदि आप अब भी सोचते हैं कि अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन का विरोध उचित है तो हम आपको सुझाव देंगे कि कृपया किसी अन्य कॉलोनी में चले जाएं। उन्होंने कहा कि यह पत्र मणिशंकर अय्यर को भी भेजा गया है। दूसरी ओर Suranya Iyer ने फेसबुक वीडियो में कहा, सबसे पहले संबंधित रेजिडेंट्स वेलफेयर एसोसिएशन उस कॉलोनी से है जहां मैं नहीं रहती। दूसरी बात, मैंने फिलहाल मीडिया से बात नहीं करने का फैसला किया है। उन्होंने भ्रम फैलाने के लिए मीडिया की भी आलोचना की। उनचास वर्षीय Suranya Iyer ने कहा कि उन्होंने विदेश में पढ़ाई की है और सभी राजनीतिक पृष्ठभूमि के लोगों के साथ सक्रियता से जुड़ी रही हैं। उन्होंने कहा, मैं अपने फेसबुक और यूट्यूब पेज पर अपना काम आपके स्वयं के विचार के लिए छोड़ती हूं। मैं मीडिया सर्कस से बचने की कोशिश करूंगी क्योंकि मेरा मानना है कि भारत में हम सभी बेहतर के हकदार हैं। आइए हम एक दूसरे को अपशब्द कहना बंद करें और इसके बजाय कुछ विचार करने की कोशिश करें। जय हिंद।
Suranya Iyer ने कहा कि अपनी असहमति के कारणों को उन्होंने पिछले भाषण यानी वीडियो में व्यक्त किया था। उन्होंने कहा, मैंने अपने घर में शांतिपूर्वक उपवास करके इस बारे में अपने दर्द का एक आध्यात्मिक प्रदर्शन किया। उधर कक्कड़ ने कहा, वह किस तरह की हिंदू हैं जो अपने ही धर्म का अपमान कर रही हैं। हमने उनसे अपने भड़काऊ बयानों पर खेद जताने को कहा है, हम इसे नजरअंदाज नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि आरडब्ल्यूए को उनकी प्रतिक्रिया का इंतजार है। हम आपको याद दिला दें कि Suranya Iyer ने 19 जनवरी को यूट्यूब पर पोस्ट एक वीडियो में कहा था, 22 जनवरी को अयोध्या में होने वाले कार्यक्रम के बीच यहां दिल्ली का माहौल जहरीला बन गया है। उन्होंने कहा कि एक भारतीय और हिंदू होने के नाते वह बेहद दुखी हैं और काफी सोचने के बाद 20 जनवरी से 23 जनवरी तक अनशन पर रहने का फैसला किया है। दूसरी ओर इस घटनाक्रम पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए बीजेपी ने कहा है कि आरडब्ल्यूए का कदम उन सभी के लिए एक संदेश होना चाहिए जो मानते हैं कि हिंदू मान्यताओं के बारे में अनर्गल प्रलाप सामान्य चीज है। बीजेपी IT विभाग के प्रमुख अमित मालवीय ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि आरडब्ल्यूए ने कांग्रेस नेता मणिशंकर अय्यर और उनकी बेटी से राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह के बारे में टिप्पणी को लेकर माफी मांगने और आवासीय कॉलोनी छोड़ने के लिए कहा है। गौरतलब है कि अयोध्या में 22 जनवरी को नवनिर्मित राम मंदिर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में रामलला के विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा का समारोह आयोजित किया गया था। बहरहाल अयोध्या के साधु संतों ने भी मणिशंकर अय्यर की बेटी के रुख पर कड़ी नाराजगी जताई है।
अब उनको क्या समझाया जाए, जाको प्रभु दारुण दुख दीन्हा ताकर मत पहले हर लीना। जो चीज जो है सर्वोच्च न्यायालय ने माना का अयोध्या है ये, और अयोध्या में भगवान रामलला जी का जो है जन्म हुआ, दोनों पक्षों में मुकदमा लड़ करके पचहत्तर वर्ष के बाद जो है ये डिसीजन हुआ। अब यदि कोई ऐसा कार्य कर रहा है, मुसलमानों की जहां तक खुशी की बात है, मुसलमान तो राम मंदिर बनने के उपरांत बहुत ज्यादा खुश है पूरे देश के। अब इनकी जो है कैसी विचारधारा है, ऐसे विचारधारा को हम क्या कहें, और इस प्रकार से किसी को खुशी और वो करना ये कोई अच्छी बात नहीं है। क्योंकि ये सनातन धर्मी है, हमारे देश के समस्त मुसलमान भी भाई जान रहे हैं। यदि इनका दो चार पुश्त यदि पीछे पलटा जाए तो यहाँ कोई मुसलमान है नहीं, सब सनातन धर्मी हैं। तो इसलिए इनका जो है अनशन पर बैठना ये सब बेतुकी है और राजनीति से टोटल प्रेरित है। और मुसलमान भाइयों को क्या ये खुश करेंगी? मुसलमान भाई तो जो है जब हमारे जो है राम जन्मभूमि पर आकर के जो है अभी देखिए, अभी जो इसमें कार्यक्रम हुआ, कितने जो है धर्माचार्य मुसलम, मुसलमान भाई लोग भी जो है आए हुए थे अयोध्या में दर्शन किए। अरे राम तो सबके हैं, जो राम को माने वही राम का है। और मणिशंकर अय्यर की पुत्री को जो है हम ये साधुवाद देते हैं कि उनको भगवान सद्बुद्धि दे और ऐसा कर्म न करें कि जो निंदा का एकदम बिल्कुल पात्र हो। राजनीति भी वही की जाती है कि जो लोक हित में हो, और जो है राम जन्मभूमि प्राण प्रतिष्ठा के ऊपर जो है बैठना अनशन, ये एकदम बिल्कुल बेतुकी और अनावश्यक बकवाद की बातें हैं।
सनातन धर्म के लिए बहुत दुख की बात है जो हो चुका है उस पर टिप्पणी करना और इस पे इस तरीके से अनशन पे बैठना ये हमारे हिसाब से गलत है। और ये हिंदू सनातन धर्म का मंदिर है, हिंदुओं का मंदिर है और इसमें जो है सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला दिया है, उसके बाद यह सारा कार्य हुआ है। तो इसमें अब उनको बोलना ये कोई उचित नहीं है। जाकी रही भावना जैसी, तिन तिन देखी प्रभु मूरत जैसी, हमारे भगवान रामलला जी विराजमान हो चुके हैं। अब इस पे टिप्पणी करना, देश में सुख समृद्धि है, सब लोग खुश हैं, हिंदू हो मुसलमान हो, अब इस तरीके से बयानबाजी करना, अनशन बैठना मेरे हिसाब से उचित नहीं है।
ऐसे लोग आतंकवादी मानसिकता के लोग हैं और ये और अपनी पार्टी दोनों को रसातल में लेके चले गए। इनकी बेटी जो कर रही है उसको लग रहा है कि हम जीते जी तो मुक्त नहीं हो सकते राम जी का नाम और विरोध कर करके, तो उसको लगता है कि मृत्यु के बाद जब उसके पीछे लोग चलेंगे और कहेंगे राम नाम सत्य है तो हो सकता है कि उसकी मुक्ति हो जाए। मुझे लगता है कि ऐसे लोगों को धरती पर जीने का अधिकार नहीं है। इन लोगों का अनशन बिल्कुल नहीं तोड़वाना चाहिए और इनको राम नाम से मुक्ति दिला ही देना चाहिए। इस देश में कोई समस्या नहीं। हिंदू मुस्लिम सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद बहुत बड़ा दिल दिखाया और एक भी मुस्लिम ने एक आध को छोड़ दिया जाए जो आतंकवादी विचारधारा के लोग हैं, और बाकी और सारे मुस्लिमों ने इसका स्वागत किया। और यही इस देश की सुंदरता है, यही इस देश का गौरव है कि हम एक संवैधानिक परंपरा का पालन करते हैं और संविधान में बंध करके चलते हैं। जब सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया कि राम जन्मभूमि है तो मुसलमानों ने भी स्वागत किया। ये आतंकवादी विचारधारा के लोग हैं, नहीं चाहते कि देश में एकता और अखंडता और भारत की जो गंगा जमुनी तहजीब है वो बरकरार रह सके। खतरा है इन लोगों से और ऐसे लोगों को तो मुझे लगता है कि मुक्त हो जाना चाहिए। ऐसे लोगों को धरती पर कोई आवश्यकता नहीं है।
ऐसा है, जब से देश स्वतंत्र हुआ तब से लेकर के आज तक संविधान में जितनी भी नई धाराएँ आई हैं सब राष्ट्र और हिंदुओं के विरोध में ही आई हैं, सब मुसलमानों के ही समर्थन में है। इतना ही नहीं, जब देश स्वतंत्र हुआ तब इन मुसलमानों ने कहा कि ये गाय की पूजा करते हैं और हम गाय खाते हैं तो हमारा इनका साथ कैसे हो सकता है, इसलिए हमारे लिए राष्ट्र अलग होना चाहिए। राष्ट्र अलग होना चाहिए हो गया, इनको चले जाना चाहिए था, ये निर्णय हुआ। लेकिन दुर्भाग्यवश ये उस समय ये कह करके कि हम गाय पूजा करने वालों के साथ ही रहेंगे, उनका समर्थन करेंगे, ये लोग नहीं गए और आज भी उत्पात मचाते रहते हैं। तो कांग्रेस तो हमेशा से जब से राष्ट्र स्वतंत्र हुआ तब से हिंदुओं के विरोध में, राष्ट्र के विरोध में ही सारी धाराएँ लाती रही।
उसने मुसलमानों के समर्थन में अनशन किया, अनशन नहीं, शरीर त्याग ही देना चाहिए उसको। खाली अनशन करने से, तीन दिन के अनशन से क्या जीवन भर के लिए अनशन करना चाहिए। अब ऐसा होने वाला नहीं है। राष्ट्र स्वतंत्र अब हुआ है, अभी तक नहीं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।